Hello friends, this is Raj Yadav and welcome back to Chalaak study YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी टेट के syllabus के बारे में। ठीक है, तो यूपी टेट के फॉर्म फिलअप होना फाइनली जो है स्टार्ट हो चुके हैं। तो अगर आप लोग यूपी टेट से रिलेटेड तैयारियां चाहते हैं तो इस चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। इस चैनल पर रेगुलर बेसिस पर आपकी तैयारियों से रिलेटेड वीडियोज़ अपलोड होते रहते हैं। तो चलिए अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। साथ ही बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके उसको ऑल पर सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज हम दोस्तों syllabus के बारे में बात करने वाले हैं। जो भी इसके syllabus होने वाले हैं उसके बारे में, ये लेटेस्ट syllabus है आपके 2021 का, यानी अभी जो नोटिफिकेशन आपकी आई हुई है लेटेस्ट, उसी से ये syllabus लिया गया है। और सारे syllabus को कंप्लीट यहाँ पर डिस्कस करेंगे और कंप्लीट तरीके से हर एक टॉपिक को मैं आपको समझाते चलूँगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी कोई भी क्वेरी नहीं बचेगी। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग paper 1 के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप paper 2 के syllabus देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो है paper 1 के लिए है, कक्षा 1 से 5 के लिए जो प्राथमिक स्तर की परीक्षा होती है आपकी यूपी टेट की, तो वो paper 1 के लिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं syllabus. तो दोस्तों यहाँ पर 5 भाग होते हैं। सबसे पहले मैं ये बता दूं आपको, सबसे पहला भाग आपका सीडीपी हो जाता है, जो बाल विकास एवं शिक्षण विधियां हैं। ठीक है, उसके बाद सेकेंड पार्ट में आपकी भाषा 1 पूछी जाएगी, भाषा 1 जिसमें कि आपका हिंदी होगा। और तीसरे भाग में आपकी भाषा 2 पूछी जाएगी, जिसमें आपका या तो इंग्लिश हो, यानी कि आप चूज़ कर सकते हैं इंग्लिश, संस्कृत या फिर उर्दू, इन तीनों में से एक सब्जेक्ट आप चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपका चौथा जो टॉपिक होगा वो होगा मैथमेटिक्स। चौथा जो सब्जेक्ट होगा वो होगा मैथमेटिक्स। और पांचवा जो सब्जेक्ट होगा वो होगा आपका इन्वायरमेंट यानी कि पर्यावरण। और इन पांचों भागों से दोस्तों तीस-तीस नंबर के प्रश्न आएंगे। ठीक है, तो कुल मिलाकर के 5 विषय के 30 प्रश्न ये हो जाते हैं 150 नंबर के, और 150 प्रश्न ही आपसे पूछे जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं बाल विकास एवं शिक्षण विधियाँ, और इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। इसमें क भाग में क्या क्या चीज़ें दिया गया है। सबसे पहले दिया गया है आपका जनरली जो बाल विकास के बारे में, बाल विकास का अर्थ, आवश्यकता, क्षेत्र, ठीक है, उसके शारीरिक विकास, मानसिक विकास, संवेगात्मक अभिव्यक्ति क्षमता का विकास, सृजनात्मक और सृजनात्मक क्षमता का विकास। ठीक है, तो जब हम सीडीपी पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो ये सभी चीज़ें आपको और अच्छी तरह से समझ में आ जाएंगी। उसके बाद दोस्तों दिया गया है बाल विकास के आधार पर उनको प्रभावित करने वाले कारक, और दो कारक होते हैं वंशानुक्रम और वातावरण, ये दो कारक होते हैं। पारिवारिक, सामाजिक, विद्यालयी, संचार माध्यम इसके अंतर्गत आते हैं। फिर आते हैं दोस्तों हम सीखने का अर्थ तथा सिद्धांत। अब सिद्धांतों के तरफ आ जाते हैं, जिसमें से बहुत सारे सिद्धांत हैं फेमस फेमस, जो, जो, जो भी फेमस यहाँ पर हैं वैज्ञानिक, उनके फेमस विधियां यहाँ पर आ जाती हैं, जैसे कि प्रभावशाली विधियां हैं अधिगम की, और इसमें आ जाते हैं थॉर्नडाइक एवं अधिगम और उनका महत्व, जो भी उन उन्होंने मुख्य नियम बनाए हुए हैं। इसके अलावा थॉर्नडाइक के प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, पावलोव के संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत, स्किनर की क्रिया प्रसूत का अधिगम सिद्धांत, कोहलर की सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, प्याजे का सिद्धांत, वाइगोत्स्की का सिद्धांत, ये सभी जो है महत्वपूर्ण सिद्धांत यहाँ पर आ जाते हैं जो साइकोलॉजिस्ट यहाँ पर रहे हुए हैं उनके। जैसे कि ये मैंने बताया वाइगोत्स्की है, थॉर्नडाइक है, पावलोव है, तो इन सभी के कोहलर हो गए, इन सभी के सिद्धांत आपको पढ़ने पड़ेंगे इस पार्ट के लिए। अब आ जाते हैं शिक्षण एवं शिक्षण विधाएं। अब इसमें शिक्षण का अर्थ है, उद्देश्य, संप्रेषण, शिक्षण विधियाँ, शिक्षण की नवीन विधाएं, आधारभूत कौशल, समावेशी शिक्षा, निर्देशन, शिक्षा निर्देशन एवं परामर्श, ये सभी चीज़ें आ जाती हैं। उसके बाद आ जाती है आपका शैक्षिक समावेशन। ठीक है, शैक्षिक समावेशन में क्या आता है, सभी को एक समावेश करके पढ़ाया जाता है, चाहे वो अपवंचित वर्ग से है, भाषा, धर्म, जाति, क्षेत्र, वर्ण, लिंग, शारीरिक क्षमता, किसी भी तरह के बालक हैं, सभी को एक साथ से पढ़ाया जाता है। उसके बाद है उपकरण, आवश्यक उपकरण सामग्रियां हैं, जिसको टीएलएम कहते हैं, टीचिंग लर्निंग मटेरियल। ठीक है, आ, ये सभी चीज़ें पढ़ना है। इसके अलावा अधिगम को जांचने के टूल्स होते हैं, कुछ तकनीकें हैं, कुछ टूल्स हैं, उनके बारे में आपको पढ़ना है। समावेशित बच्चों के लिए विशेष शिक्षण विधियां हैं, जैसे कि ब्रेल लिपि है आदि के बारे में आपको पढ़ना है। उसके बाद है निर्देशन एवं परामर्श, अर्थ, उद्देश्य, प्रकार, विधियां, आवश्यकता एवं क्षेत्र। ठीक है, इसके बाद कई तरह की चीज़ें जैसे परामर्श में सहयोग देने वाले विभाग हैं, मनोवैज्ञानिक शाला, मनोविज्ञान शाला उत्तर प्रदेश प्रयागराज, मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र मंडल स्तर पर, जिला चिकित्सालय, जिला चिकित्सा, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान में प्रशिक्षित डाइट मेंटर हैं। तो इन सभी के बारे में आपको पढ़ना है, जैसे कि पर्यवेक्षण एवं नियमित तंत्र है, समुदाय एवं विद्यालय की सहयोगी समितियां हैं, सरकारी एवं गैर सरकारी संगठन हैं, बाल अधिगम में निर्देशन एवं परामर्श का महत्व भी आपको पढ़ना पड़ेगा। ये सभी चीज़ें सीडीपी के अंतर्गत आएंगी आपकी। फिर आ जाते हैं अधिगम और अध्यापन में। तो अधिगम और अध्यापन में जो है कई तरह की चीज़ें, जैसे बालक विद्यालय प्रदर्शन में सफलता प्राप्त करने में कैसे और क्यों असफल रह जाते हैं, तो इन सभी चीज़ों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अधिगम के सामाजिक संदर्भ, वैज्ञानिक अन्वेषण के रूप में बालक, और इसके अलावा बालक की त्रुटियों को समझना, बोध और संवेदनाएं, प्रेरणा, अधिगम में योगदान देने वाले कारक, ये चीज़ें जो है तीस नंबर के अंतर्गत आपसे पूछी जाएंगी। अब दोस्तों आ जाते हैं भाषा वन में। भाषा वन में भी तीस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि है हमारा हिंदी। इसमें क्या क्या चीज़ें आएंगी, अपठित गद्यांश आता है, ठीक है, अपठित गद्यांश से आप परिचित होंगे। हिंदी वर्णमाला, स्वर व्यंजन, वर्णों के मेल, मात्रिक और अमात्रिक शब्दों की पहचान, वाक्य रचना, इसके अलावा हिंदी की सभी ध्वनियों से आपको जो है परिचित होना है, ठीक है। स, श श, ब, व, ढ, ये सभी चीज़ें जो है इन ध्वनियों से आपको परिचित होना होगा, इनकी जानकारी होनी चाहिए आपको। हिंदी भाषा की सभी ध्वनियाँ, वर्णों, अनुस्वार, अनुनासिक एवं चंद्र बिंदु में अंतर होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए। संयुक्त संयुक्त अक्षर जो होते हैं अनुनासिक ध्वनियों के प्रयोग से बने शब्द जो होते हैं उनसे परिचित होना है। सभी प्रकार की मात्राएं हैं, विराम चिन्ह हैं, जितने तरह की भी विराम चिन्ह हैं, विलोम, समानार्थी, तुकांत, अतुकांत, समान ध्वनि वाले शब्द हैं। इसके अलावा दोस्तों आ जाते हैं हम संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण, वचन, लिंग एवं काल, प्रत्यय, उपसर्ग, तत्सम तद्भव, देशज विदेशज, लोकोक्तियाँ व मुहावरे और संधि। संधि में स्वर संधि है, व्यंजन संधि है, विसर्ग संधि है, पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए। इसके अलावा वाच्य समास, वाच्य समास एवं अलंकार में भेद, कवियों एवं लेखकों की रचनाएं। अब इसके ख भाग में आ जाते हैं भाषा विकास का अध्यापन। अब इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, जैसे कि अधिगम और अर्जन है, भाषा अध्यापन के सिद्धांत हैं, सुनने बोलने की भूमिका, भाषा यानी भाषा से रिलेटेड हर एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए। मौखिक और लिखित रूप में विचारों का संप्रेषण, एक भिन्न कक्षा में भाषा पढ़ाने की चुनौतियाँ, यानी कई पृष्ठभूमि वाले बालक होते हैं तो वहाँ भाषा आप कैसे पढ़ाएंगे, भाषा कौशल, भाषा बोधगम्यता, प्रवीणता का मूल्यांकन करना, जैसे कि ये चार चीज़ें जो है बोलना, सुनना, पढ़ना और लिखना, ये जो है भाषा के, भाषा की प्रवीणता होती है, चारों के बारे में जानकारी। फिर अध्यापन, अधिगम सामग्रियाँ, मल्टीमीडिया सामग्रियाँ, कक्षा में बहुभाषाई संसाधन और उपचारात्मक अध्ययन, ये चीज़ें आपको भाषा में पढ़ना पड़ेगा, भाषा एक में। अब भाषा दो में दोस्तों यहाँ तीन चीज़ें हैं, जैसे मैंने बताया, इंग्लिश है, संस्कृत है और उर्दू है। इनमें से एक सब्जेक्ट आपको चूज़ करना है, तो हम यहाँ पर इंग्लिश में देखते हैं, संस्कृत और उर्दू के लिए मैं बाद में वीडियोज़ बना दूंगा, तो बने रहिएगा चैनल पर। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे होंगे, यहाँ इंग्लिश में क्या क्या चीज़ें हैं, अनसीन पैसेज इसमें भी है, हिंदी की तरह ही बिल्कुल है ये, लेकिन ये इंग्लिश में है। और sentences, subject and predicted predicate, kinds of sentences, parts of speech, kinds of noun, pronoun, adverb, adjective, verb, pronoun जो है प्रपोजिशन, प्रीपोजिशन है यहाँ पर। उसके बाद कंजक्शन है, टेंस है आपके, present, past and future, articles हैं, ठीक है। इसके बाद वर्ड फॉर्मेशन है आपके और पंक्चुएशन भी है। और इसके अलावा एक्टिव पैसिव वॉइस आपसे पूछा जाएगा, singular and plural number, gender. तो क्या है कि लैंग्वेज वन जो है थोड़े से हार्ड प्रश्न आएंगे और लैंग्वेज टू में थोड़े से उसके वन के मुकाबले थोड़े से सिंपल प्रश्न आपके आएंगे। तो इस तरह से भाषा टू को यहाँ पर डिज़ाइन किया गया है। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट हमारा सब्जेक्ट आ जाता है मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स में दोस्तों आप जितने भी मैथ पढ़ने वाले स्टूडेंट होंगे सभी को अच्छी तरह से जानकारी होगी। आर्ट्स वालों को भी बहुत ज़्यादा कठिन प्रश्न इसमें नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है। तो संख्याएं एवं संख्याओं का जोड़ना घटाना, गुणा भाग, लघुत्तम महत्तम, भिन्नों को जोड़ना घटाना, गुणा भाग करना, दशमलव को जोड़ना घटाना, गुणा भाग करना, ऐकिक नियम, प्रतिशत, लाभ हानि, साधारण ब्याज, धन, मापन, परिमिति, कैलेंडर, आंकड़े, इस तरह से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। आयतन, क्षेत्रफल, आयत वर्ग से संबंधित प्रश्न, रेल या बस समय सारणी से संबंधित प्रश्न, ठीक है। इसके अलावा आंकड़ों की प्रस्तुतिकरण और अध्यापन संबंधी मुद्दे, जिसको पेडागॉजी आप कह सकते हैं, पेडागॉजी से रिलेटेड पूरे प्रश्न मैथमेटिक्स में पूछे जाते हैं। जैसे बिल्कुल CTET का एक मॉडल होता है, ठीक उसी तरह से तर्क शक्ति, पैटर्न तथा अर्थ निकालना, पाठ्यचर्या में गणित के स्थान, गणित की भाषा, सामुदायिक गणित, औपचारिक और अनौपचारिक पद्धतियों के माध्यम से मूल्यांकन, शिक्षण की समस्याएं, नैदानिक एवं उपचारात्मक शिक्षण। तो ये पेडागॉजी है मैथमेटिक्स का। अब दोस्तों आ जाते हैं पर्यावरण अध्ययन में। विषय वस्तु परिवार, भोजन, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, आवास, पेड़ पौधे, जंतु, हमारा परिवेश, मेला, स्थानीय पेशे से जुड़े व्यक्ति एवं व्यवसाय, जल, यातायात एवं संचार, खेल एवं खेल भावना, भारत की नदियां, पर्वत, पठार, वन, यातायात, महाद्वीप, सागर, ये सभी चीज़ों के बारे में दोस्तों आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं पर्यावरण के अंतर्गत। फिर है हमारा प्रदेश, नदियां, पर्वत, पठार, वन, यातायात। तो ये जो है प्रदेश के बारे में जानकारी आपसे पूछी जाएगी, आपके राज्य यूपी के बारे में। इसके बाद है दोस्तों संविधान है, ठीक है, संविधान है। इसके बाद है शासन व्यवस्था है आपका, ठीक है, शासन व्यवस्था, स्थानीय स्वशासन, ग्राम पंचायत, नगर पंचायत, जिला पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, जिला प्रशासन, प्रदेश की शासन व्यवस्था, व्यवस्थापिका, न्यायपालिका, कार्यपालिका, राष्ट्रीय पर्व, राष्ट्रीय प्रतीक, मतदान, राष्ट्रीय एकता से संबंधित प्रश्न आपसे ईवीएस के अंतर्गत पूछे जाएंगे। फिर है पर्यावरण की आवश्यकता, महत्व, उपयोगिता, पर्यावरण संरक्षण, पर्यावरण के प्रति सामाजिक दायित्व, पर्यावरण संरक्षण हेतु संचालित योजनाएं, ये चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। फिर अध्यापन संबंधी मुद्दे, फिर से आपकी पेडागॉजी आ जाती है ईवीएस में। पर्यावरण के अध्यापन की अवधारणा, अध्ययन की अवधारणा और व्याप्ति, पर्यावरणीय अध्ययन का महत्व, एकीकृत पर्यावरण, और इसके बाद है पर्यावरणीय अध्ययन, अधिगम सिद्धांत, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की की व्याप्ति और संबंध, अवधारणा प्रस्तुत करने की दृष्टिकोण, क्रियाकलाप, प्रयोग, व्यवहारिक कार्य, चर्चा, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, ठीक है, जिसको कहते हैं C C E, continuous and comprehensive evaluation, शिक्षण सामग्री, शिक्षण सामग्री या उपकरण और समस्याएं, ये ये आ जाते हैं पेडागॉजी में। तो कुल इतने जो हैं सब्जेक्ट्स हैं, मैंने बताया सभी पांच सब्जेक्ट के बारे में और सभी के बारे में कंप्लीट डिस्कशन हम लोगों ने किया। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक शेयर आप लोग जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर दीजिएगा। इसके पार्ट टू के लिए आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है, यानी कि पेपर टू के लिए, पेपर टू जो कि सिक्स से एट के लिए होता है, उसके लिए आपको नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।